नमस्कार दोस्तों, ASV Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, पिछले कुछ सालों में इंटरनेशनल डिफेंस और आर्म्स एक्सपोर्ट मार्केट में भारत ने काफ़ी बेहतरीन प्रोग्रेस दिखाई है, लेकिन आज भी भारत टॉप 20 देशों की लिस्ट से बाहर है। South Korea, France, Germany, even Sweden जैसे देश जो कि क्षेत्रफल के मामले में भारत से कहीं ज़्यादा छोटे हैं, वो भी डिफेंस के मामले में भारत से कहीं ज़्यादा आगे हैं। और इसका सबसे बड़ा रीज़न है फाइटर जेट। जी हाँ, ये सभी देश अपने फाइटर जेट को बड़े स्केल पर एक्सपोर्ट करते हैं, इसलिए इस लिस्ट में ये देश टॉप पर है। और इनको फाइटर जेट बेचकर जो पैसा मिलता है वो इसी पैसे को अपनी डिफेंस रिसर्च में खर्च करते हैं और साथ ही और ज़्यादा बेहतरीन क्वालिटी के फाइटर जेट और हथियार प्रोड्यूस करते हैं। और पिछले 75 सालों में भारत भी यही सपना देख रहा है कि एक दिन हम भी अपने फाइटर जेट एक्सपोर्ट करेंगे और एक्सपोर्ट मार्केट में हम भी एटलीस्ट टॉप 5 देशों की लिस्ट में शामिल हो जाएंगे। और खुद का तेजस fighter jet बनाकर भारत ने अपना आधा सपना तो पूरा कर भी लिया है, लेकिन अभी तक भारत को तेजस एक्सपोर्ट करने में कोई बड़ी कामयाबी हाथ नहीं लगी है। लेकिन हाल ही में दो देशों की तरफ से भारत को उम्मीद की किरण नजर आई है और ये दो देश भारत के तेजस fighter jet में इतना ज्यादा इंटरेस्टेड दिखाई दे रहे हैं कि 90% मान लीजिए कि भारत का ये सपना पूरा हो सकता है और भारत को तेजस का पहला बड़ा ऑर्डर मिल सकता है। अब ये कौन से दो देश है और भारत के तेजस में ये क्यों इंटरेस्टेड है, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, पहले देश की बात करें तो उसका नाम है Thailand. दरअसल हाल ही में Thailand की एयरफोर्स की तरफ से एक टेंडर निकाला गया है, जिसके अंडर Thailand अपनी रॉयल एयरफोर्स के पुराने हो चुके एफ सिक्सटीन के ओल्ड मॉडल्स को, जो कि उन्होंने 1988 में खरीदे थे, उन्हें रिप्लेस करने के लिए 24 से लेकर 28 फाइटर जेट खरीदना चाहता है। और इस टेंडर में Thailand ने भारत से तेजस fighter jet को पिच करने की डिमांड की है, लेकिन तेजस fighter jet के लिए Thailand की तरफ से एक कंडीशन भी रखी गई है और वो कंडीशन ये है कि Thailand भारत से तेजस मार्क वन ए का वही ऑफर चाहता है जो कि भारत ने हाल ही में philipines को दिया था। और इस चीज़ का जिक्र Thailand ने हाल ही में भारत के साथ हुई एक डिफेंस मीटिंग में कई सारे एग्रीमेंट साइन करते वक्त भी किया था। अब जिन लोगों को नहीं पता तो उनकी जानकारी के लिए बता दे कि हाल ही में भारत ने philipines को ब्रह्मोस एनजी के साथ तेजस मार्क वन ए की लोकल मैन्युफैक्चरिंग ऑफर की थी। मतलब कि philipines अगर भारत से तेजस खरीदेगा तो तेजस मार्क वन ए philipines के made in India Philippines programme के अंडर philipines में तैयार होंगे और भारत की एचएएल अपनी एक असेंबली लाइन philipines में सेटअप करेगी और philipines की नेशनल एरोनॉटिक डेवलपमेंट एजेंसी के साथ मिलकर philipines में ही तेजस का निर्माण किया जाएगा। और इस डील को लेकर नेगोशिएशन स्टार्ट हो चुकी है। Thailand चाहता है कि भारत भी अपने प्रपोजल में Thailand को यही ऑफर दे और अगर भारत Thailand को ऐसा ऑफर देता है और Thailand में वहां की कंपनीज के साथ तेजस मार्क वन ए की मैन्युफैक्चरिंग करता है तो Thailand भी तेजस को सीरियसली कंसिडर जरूर करेगा। बात करें अगर दूसरे देश की तो उसका नाम है Guyana. Guyana एक साउथ अमेरिकन देश है और Guyana तो ये समझ लीजिए आज अगर भारत अपने तेजस दे तो वो तुरंत भारत के तेजस को खरीद लेगा और इसके पीछे की वजह उसका पड़ोसी देश वेनेजुला है। दरअसल Guyana का वेनेजुला के साथ एस्कीबो नाम के एक एरिया को लेकर डिस्प्यूट है और हाल ही में जब वेनेजुला के ऊपर से अमेरिका ने अपने सैंक्शंस रिमूव किए थे तब उसके बाद वेनेजुला की सरकार ने अपने देश में एक रेफरेंडम करवाकर अपने देश के लोगों से पूछा था कि क्या उन्हें Guyana के ऊपर हमला करके एस्कीबो को कब्जा लेना चाहिए और इस रेफरेंडम में अधिकतर लोगों ने इसका समर्थन करते हुए अपनी सरकार का Guyana पर हमला करने की बात को सपोर्ट किया था। अब क्योंकि Guyana की आर्मी इतनी पावरफुल नहीं है इसलिए Guyana अपनी सिक्योरिटी को लेकर डरा हुआ है, इसलिए हर हाल में जल्द से जल्द Guyana को फाइटर जेट की जरूरत है और इसलिए हाल ही में Guyana ने भारतीय तेजस एयरक्राफ्ट को लेकर एक agreement भी साइन कर लिया है, जिससे रिलेटेड आर्टिकल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इस agreement के तहत भारत अपने tejas fighter jet की पूरी डिटेल स्पेसिफिकेशन के साथ Guyana को शोकेस करेगा। भारतीय तेजस के खरीदने के पीछे Guyana के दो कारण हैं। पहला ये कि Guyana एक गरीब देश है, इसलिए अमेरिकन फाइटर जेट उसके बजट से बाहर है और इस वक्त russia उसकी मदद करने की हालत में बिल्कुल भी नहीं है। और दूसरा कारण ये कि भारतीय एयरक्राफ्ट एक तो सस्ते भी है और दूसरा इनकी क्वालिटी अमेरिकन और रशियन दोनों से ही मैच करती है। हालांकि Guyana भारतीय तेजस को एक शर्त पर खरीदेगा और वो ये कि Guyana के लिए भारत को लोन देना पड़ेगा। मतलब कि Guyana भारतीय तेजस को पहले खरीदेगा और इसका पैसा कुछ इंटरेस्ट के साथ धीरे धीरे करके लोन के रूप में सेटल करेगा। और ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि भारत को Guyana को लोन देने में वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि भारत ने पास्ट में भी कई देशों को लोन पर अपने डिफेंस आइटम सेल किए हैं। बस मेन दिक्कत होगी वेनेजुला। हम russia के बाद इस वक्त वेनेजुला से भी बड़े अमाउंट में तेल खरीद रहे हैं और पास्ट में वेनेजुला के साथ हमारे रिलेशंस काफी अच्छे रहे हैं और अगर भारत Guyana को तेजस देता है तो इससे हमारे रिलेशन वेनेजुला के साथ खराब होने का खतरा बन जाएगा। अब ऐसे में आप लोगों का क्या मानना है, क्या भारत को Guyana को तेजस एक्सपोर्ट करने चाहिए या फिर वेनेजुला के साथ अपने रिलेशंस को मेंटेन रखना चाहिए? कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले ASV Knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।